आगामी लोगसभा चुनाओं के मदे नजर शामली जुनपद में आज से नामांकन प्रक्रिया प्रारंब है और इस पूरी प्रक्रिया में जो तकरीबन 7-8 दिन चलेगी उसके लिए हमने भारी फोर्स तैनाद की है और इस पूरी नामांकन प्रांगन को आईसोलेट किया गया है बैरिकेडिंग के माध्यम से और जो गाइडलाइन है कि 100 मीटर की परिधी के बाहर ही प्रत्याशी और उनके प्रस्तावा की त्यादी रोके जाते हैं वहां से प्रत्यासी के साथ के वल चार लोगों की एंट्री अलाउड होती है तो उसके मद्दे नजर सड़क पे 100 मीटर दाएं और 100 मीटर बाएं के तरफ बैरियर लगे हुए हैं और सबकी सगहन चेकिंग की जा रही है कलेक्टेट परिसर में कोई आईसी व्यक्ति अवस्तु वहां ना आये जो जिसमें संदिक्द है उसके लिए पूरी बयवस्ता की गई है इंस्पक्टर रैंग की अधिकारी लगाए गया है, एक सीओ रैंग की अधिकारी यहां के प्रभारी अधिकारी है, और हमारे जो एडिसनल स्पी हैं, जो नोडल हैं चुनाओ के वहाँ पर पूरी बेवस्था देख रहे हैं उन्हीं के नेत्रे तुम्हें सारी चीज़ें चली हम लोग सुनिश्चित करेंगे कि नामांकन पूरी तरह से शांती पूर्ण रहे और कोई अराजक व्यक्ति अवस्तु परिश्र में प्रवेस्ट ना करने पाए उसके लिए चप्पे चप्पे पे हमने अपने पुलीस कर्म को और दिधारियों को मैं असलहा और लाठी तैनात किया हुआ है